दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा का चुनाव है। विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम तैयारियां इस समय जोरों पर हैं। आज नामांकन वापसी का अंतिम दिन था। जिन लोगों को लगा कि उनसे नामांकन भरने में कोई गलती हो गई या जिन पर कोई दबाव थे, जिन पर कोई प्रेशर था, उन्होंने अपने नामांकन वापस ले लिए। बाकी बचे हुए कैंडिडेट्स को उनके सिंबल मिल गए, चुनाव निशान। किसी को कैंची मिल गई, किसी को सेब मिल गया, किसी को अनार मिल गया, तमाम जो भी निशान थे वो उनको वो चुनाव चिन्ह मिल गए और अब वो चुनाव मैदान में अपने प्रचार में जुट जाएंगे। राजनीति के अंदर दोस्तों जब चुनाव प्रचार शुरू हो जाता है तो उसके बाद मान लीजिए कि चुनाव पूरे शबाब पर होता है और तब लोग अनुमान लगाने शुरू कर देते हैं। जब कैंडिडेट फाइनल हो जाते हैं कि इतने प्रत्याशी, तो उसके बाद लोग अनुमान लगाना लगाने लग जाते हैं कि आखिर इनमें कौन भारी पड़ सकता है, किसकी हवा चल सकती है, कौन हल्का पड़ सकता है, जाति समीकरण क्या है, गोत्र समीकरण क्या है, ये समीकरण क्या है, वो समीकरण क्या है, इस सब को लेकर के चर्चाएं शुरू हो जाती हैं। हम आपसे लगातार खासकर पूरा हरियाणा और उसके साथ साथ खासकर पलवल जिले, फरीदाबाद लोकसभा, इनकी विधानसभा को लेकर लगातार आपसे बातचीत करते हैं। आपको बताते हैं कि कहाँ क्या हो सकता है। तो मैंने आपसे पहले एक वीडियो में शेयर किया था हथीन के अंदर रावतपाल की पंचायत, और अब सिंबल मिलने के बाद जब चुनाव निशान मिल गए और ये तय हो गया कि अब कैंडिडेट प्रमुख कौन-कौन से हैं, तो उसके बाद फिर चर्चाएं शुरू हो गई कि किसको वॉकओवर मिला, किसके लिए मैदान आसान हो गया, किसकी राह ज़्यादा आसान हो सकती है, कैसा चुनाव हो सकता है। इस सब को लेकर के अब फिर नई चर्चाएं शुरू हो गई और ये चर्चाएं रोज़ चलेंगी। और हमारा प्रयास होगा कि एनालाइज के साथ साथ हम आपको ग्राउंड रिपोर्ट भी बताएं, आपको लोगों के बीच जाकर के बताएं कि आखिर हरियाणा के मतदाता के मन में चल क्या रहा है, हरियाणा के मतदाता का मूड क्या है। और ये हमारा प्रयास होगा कि अगले दिनों में हम आपको ग्राउंड से बताया करें। लेकिन मैं अगर आपसे बात करूं इस वीडियो में, जो मैं आपको बता रहा था कि प्रत्याशी आने के बाद, तो क्योंकि फरीदाबाद लोकसभा के अंदर दो विधानसभा सीट ऐसी हैं कि जिन पर मुकाबला बहुत पेचीदा है, पेच बहुत उलझे हुए हैं, और उसके बाद ये देखा जाएगा कि वहाँ है क्या। तो इस वीडियो में मैं आपसे फिर बातचीत करूंगा उसी हथीन विधानसभा की, जिसके लिए एक पहले वीडियो जारी किया था हमने रावतपाल की पंचायत को लेकर। Hathin Vidhan Sabha जो कि हिंदू और मुस्लिम समाज के दोनों समाजों की एक तरह से कहें कि बड़े अनुपात के मिश्रण की बनी हुई विधानसभा है। हथीन विधानसभा क्षेत्र में जहां लगभग अट्ठावन फीसद हिंदू मतदाता हैं, तो वहीं बयालीस फीसद के आसपास यहाँ पर मेव मुस्लिम मतदाता हैं। हिंदू मतदाताओं में जहां जाट मतदाता हैं, ब्राह्मण मतदाता हैं, राजपूत मतदाता हैं, एससी हैं, ओबीसी हैं, बीसी हैं, तमाम मतदाता हैं, तो फिर मेव मुस्लिम समाज के मतदाताओं में उनके अंदर भी सक्का हैं, शिया हैं, सुन्नी हैं। इसके साथ साथ खासकर मेव मतदाताओं की अगर हम बात करते हैं तो मेव मतदाताओं के अंदर तमाम प्रकार के बीसी, ओबीसी और मेव, ये सब मिलकर के यानी कि मुस्लिम समाज के मतदाता बनते हैं। अगर मैं आपसे आज कैंडिडेट की बात करूं तो हथीन विधानसभा क्षेत्र में अब जो कैंडिडेट मैदान में रह गए हैं वो आप ये मान लें कि जाट समाज से पांच प्रमुख प्रत्याशी हैं और मेव मुस्लिम समाज से दो प्रमुख प्रत्याशी हैं। जो मेव मुस्लिम समाज के दो प्रमुख प्रत्याशी हैं उनके अंदर मोहम्मद इजराइल हैं, वो congress के कैंडिडेट हैं, और tayyab hussain bhimsika Indian national Lokdal और बसपा गठबंधन के कैंडिडेट हैं। और अगर मैं अब आपसे हिंदू समाज के कैंडिडेट की बात करूं जो उनके प्रत्याशी हैं, तो उसके अंदर भारतीय जनता पार्टी का टिकट मनोज रावत के पास है, आम आदमी पार्टी का टिकट कर्नल राजेंद्र सिंह रावत के पास है, जननायक जनता पार्टी का टिकट रविंद्र सिंह सहरावत के पास है। निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में यहाँ पर पूर्व विधायक kehar singh rawat हैं और इनके साथ साथ जिला परिषद के सदस्य हैं, पलवल बार एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष हैं, दुर्गापुर गांव के पूर्व सरपंच हैं धर्मेंद्र तेवतिया। ये पांच कैंडिडेट कुल मिलाकर के हिंदू समाज के, इनके अलावा और भी निर्दलीय छोटी पार्टियों के और कैंडिडेट भी होंगे, लेकिन जिनकी चर्चा होगी वो ये प्रत्याशी हैं। अब बात ये आ जाती है कि कौन से कैंडिडेट को यहाँ वॉकओवर मिल सकता है, किसको फायदा मिल सकता है। हरियाणा के अंदर जहां भारतीय जनता पार्टी के लिए 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, 10 साल से हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, तो 10 साल का विरोध भाजपा के प्रत्याशियों को भी झेलना पड़ रहा है। उन प्रत्याशियों को भी झेलना पड़ रहा है जहां बदले गए हैं, जिनको टिकट अब पहली बार मिला। मैं भी देख रहा था सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर कई जगह कि फरीदाबाद की जो बड़खल विधानसभा है वहां पर जो टिकट मिला है भारतीय जनता पार्टी का धनेश अदलखा को, उनका लोग विरोध कर रहे थे। मैं एक जगह और देख रहा था, भारतीय जनता पार्टी का जिनको टिकट मिला है विधायक का टिकट चेंज करके, उनको भी विरोध झेलना पड़ रहा है। तो ये एंटी इनकम्बेंसी का असर ऐसा होता है कि चेहरा बदलने के बाद भी जारी रहता है। दस साल से हरियाणा के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और पाँच साल से आप कहें तो हथीन विधानसभा में भाजपा के विधायक थे। इससे पहले पाँच साल इंडियन नेशनल लोकदल के विधायक थे, जो बाद में भारतीय जनता पार्टी में मिल गए। kehar singh rawat अब निर्दलीय मैदान में है। प्रवीण डागर जो 2019 से 24 तक भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे जो अब चुनाव मैदान में नहीं है। अब बात आ जाती है कि अगले चुनाव के लिए किसके पक्ष में क्या माहौल बनता है। तो जो मैं आपको बता रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के साथ दो प्रमुख बड़ी बातें हैं। उनके साथ दो प्रमुख बड़ी बातें ये हैं कि एक तो उनके साथ में भले ही वो चेहरा बदल गया, लेकिन 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी तो उनके सिरे भी कहीं ना कहीं चढ़ेगी ज़रूर। और उसके बाद जो दूसरी बात दोस्तों आ जाती है वो ये है कि उनकी अपनी पाल के दो कैंडिडेट और मैदान में हैं। एक तो उनके अपने गांव के हैं, नांगल जाट के हैं भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट मनोज रावत, और नांगल जाट के ही हैं Kehar singh rawat जो पूर्व विधायक हैं, इनेलो के पूर्व विधायक थे और आज भाजपा में रहते हुए जब उनको टिकट नहीं मिला 2019 में भी और अब 24 में भी, तो वो अब निर्दलीय चुनाव मैदान में आ गए। Kehar singh rawat अपने साथ कुछ सिंपैथी लेकर के चलेंगे। अगले कैंडिडेट जो कर्नल राजेंद्र सिंह रावत हैं, उनके साथ एक बात है कि वो उम्र के उस दौर में हैं कि जहां पर लोगों के साथ वो भी सहानुभूति लेंगे, कितनी मिलेगी मैं कह नहीं सकता, लेकिन ये जरूर आएगा कि बुजुर्ग आदमी है, अंतिम चुनाव है। अब ये तीन नेता तो रावत पाल के हो गए और दो नेता इसके बाद में और हैं, दो नेता सहरावत पाल के हैं, एक धर्मेंद्र तेवतिया जो बार एसोसिएशन के अध्यक्ष और सरपंच, और दूसरे, दूसरे हैं जो सहरावत पाल के नेता हैं और भमरौला जोगी उनका गांव है, उनका नाम है रविंदर सहरावत, उनके पास टिकट है जननायक जनता पार्टी का। रविंदर सहरावत के परिवार में भी सरपंची है गांव की, अपने गांव की। पांच कैंडिडेट होने के बाद में जो ध्रुवीकरण होगा मतदाता मतों का, तो आप मान लें कि हिंदू मतों के अंदर बड़ा बंटवारा होगा, जाट मतदाताओं में बड़ा बंटवारा होगा। इधर tayyab hussain bhimsika, क्योंकि जो राजनीतिक क्षेत्रों में बात चल रही है कि वो 10 साल से congress का सत्ता में ना होना उनके लिए कहीं फ़ायदेमंद होगा। congress का 10 साल से सत्ता से बाहर होना, लोगों के बीच चर्चाएं हैं कि अगली सरकार congress की आ सकती है, तो उसकी वजह से congress के कैंडिडेट को भी फ़ायदा होगा। दूसरी बात आ जाती है जो मेव मुस्लिम मतदाताओं के अंदर जो है वो चौधरी जलेब खां परिवार की इसराइल मोहम्मद की स्वीकार्यता ज़्यादा है। इधर अगर tayyab hussain bhimsika कैंडिडेट हैं इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी गठबंधन के, तो जब से लोगों के बीच ये बात जानी शुरू हो गई है, क्योंकि दो वोटर होगा, एक सरकार के पक्ष का यानी कि जो भाजपा की सरकार है और एक सरकार के विरोध का। इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा गठबंधन के बारे में जब से बातें चलनी शुरू हुई, चाहे वो पलवल के लेकर को हो, चाहे वो सिरसा के लेकर हो, चाहे वो ऐलनाबाद को लेकर हो, चाहे वो बादली को लेकर के हो, चाहे और कई विधानसभा सीटों को लाडवा को लेकर के हो, तो जो राजनीति में रुचि रखने वाले लोग हैं उनमें कहीं ये चर्चा है कि कहीं यहाँ भी कोई गुप्त समझौता तो नहीं, और उसको पूरा कर दिया गोपाल कांडा के उस बयान ने जिसमें उन्होंने कहा कि हम लोग हैट्रिक बनवाएंगे भारतीय जनता पार्टी की। तो जो लोग, जो मतदाता भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में नहीं जाना चाहता, उसके पास फिर सीधा सीधा हो जाता है, क्योंकि वो congress के प्रत्याशी के पक्ष में जाएगा। और इस सब लिहाज से मैं आपको जो बता रहा था कि हिंदू मतदाताओं के अंदर वोटों का बड़ा बंटवारा, अगर congress के कैंडिडेट की बात करते हैं तो फिर उनको भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नाम पर खासकर जाट समुदाय के और चौधरी उदय भान के नाम पर दलित समाज के वोटों का अच्छा खासा मुनाफा मिल सकता है। इन दो, खासकर दो कम्युनिटियों के अंदर, जाट मतदाता और दलित मतदाता। और अगर मैंने आपको जो बताया कि जो इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट हैं, जॉइंट कैंडिडेट, पहले चुनाव में वो दो बार चुनाव लड़े, tayyab hussain bhimsika भी, और वो दो चुनावों में केवल बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट थे, लेकिन अब उनके पास दो पार्टियों के टिकट तो है। लेकिन तोहमत ये है कि राजनीतिक क्षेत्रों में जो छवि बन रही है वो कहीं विरोधी मतदाताओं को रोकेगी जाने से, और जो सरकार विरोधी मत, सोच की मतदाता है उनके अंदर ये रहेगा कि कहीं वोटों का डिवाइडेशन ना हो, बंटवारा ना हो, तो फिर वो जो सरकार विरोधी वोट होगा वो शायद इंडियन नेशनल लोकदल के कैंडिडेट के पास ना रुके, वो शायद congress के कैंडिडेट के पास जाना ज़्यादा पसंद करे। ये बहुत सारी बातें हैं जिसकी वजह से मैं आपको बता रहा था कि खासकर हथीन विधानसभा क्षेत्र, आपसे बात पूरे हरियाणा के अलग-अलग क्षेत्रों की करेंगे, ग्राउंड रिपोर्ट भी देंगे और हम अपनी एनालाइज बताएंगे क्या हो सकता है। लेकिन ये ज़रूर है कि जहां सीधा मुकाबला है दोनों पार्टियों के कैंडिडेट्स के बीच में, वहां भी, और जहां ट्रायंगुलर फाइट की बात चलती थी वहां भी समीकरण रोज रंग बदलेंगे। और आज जब नामांकन वापसी के अंतिम दिन और जब कैंडिडेट्स को सिंबल मिल गए तो उसके बाद में ये ज़रूर चल रहा है कि कौन से कैंडिडेट को ज़्यादा वेटेज मिल सकता है, किसको वॉकओवर मिल सकता है, किसकी हवा चल सकती है। तो आज की परिस्थिति में अगर देखें तो हथीन विधानसभा क्षेत्र के अंदर जो congress के कैंडिडेट हैं मोहम्मद इजराइल, वो अन्य प्रत्याशियों पर भारी पड़ते दिख रहे हैं। आने वाले दिनों में चुनाव चलेगा। चुनाव के अंदर मैंने आपको पहले बताया कि चुनाव के अंदर जो हवाएं हैं वो नित्य रंग बदला करती हैं, नित्य परिवर्तित होती हैं। चुनाव के अंदर आज जो है वो कल उसमें बदलाव होता है, वोटर का मूड भी स्विंग होता है, मतदाताओं का मूड भी चेंज होता है और बीच-बीच में उनके अंदर फर्क आया करता है। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।